इंदर कुमार की निर्दीशिमा वनी फिल्म टोटल धुमाल की बात करें तो इस फिल्म को रिलीस होने में महज कुछ ही अफते बाकी हैं और जब इस फिल्म का टेलर रिलीस हुआ था तो टेलर को लोगों ने बहुत जादा पसंद किया दोनों ये फ्रेंचाइजी को लोगों ने बहुत ज़ादा पसंद किया है लेकिन दोस्तों टोटल दोमाल काफी वाइनों में खास होने जा रही है और आज हम आपको इस फिल्म से जोड़ी तीन बड़ी ऐसी वज़े बताएंगे जिसकी वज़े से ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर ध्वाधार कमाई करती नजर आने वाली है पहली बज़े यह है कि दोमाल फ्रेंचाइजी से पहली बार संजेदत रिप्लेस कर अजे ने अपनी जगह बनाई हुई है अजे दोगन की बात किरे तो उन्होंने गोलमाल फ्रेंचाइजी में सभी लोगों के दिलों पर राज किया है दोमाल फ्रेंचाइजी के दोनों संजेदत नजर आये थे लेकिन टोटल दोमाल में संजेदत को रिप्लेस कर अजे देगन ने अपनी जगह बनाई हुई है अजे देगन से भी फैंस की पूरी उमीदे हैं दूसरी बड़ी वज़े की बात करें तो आपको बताना चाहेंगे कि धमाल को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया थे इसलिके साथी अब अगर इम दोनों स्टोलमेंट के अगर कमाई की तरफ आय जाय तो धमाल ने 50 क्रोन रुपे का कलेक्शन किया था लेकिन डबल धमाल उसे साथ से लोगों को पसंद नहीं आई लेकर फिर भी फिल्म ने 70 क्रोन रुपे का कलेक्शन कर लिया था और टोटल धमाल से लोगों की उमीदें और भी जादा बढ़ी हुई है यह यूं कहा जा सकता है कि अजे दोगन की इस फिल्म में आ जाने से ज क्योंकि अजे दोगन की बैक टूबैक 10 फिल्म में 100 क्रोर के कलब में अपनी जगह बना चुकी है तीसरी बड़ी वज़े की बात करें तो टोटल धमाल काफी माइनों में खास है क्योंकि यह बॉलिवुड की ऐसी पहली कॉमेडी फिल्म है जिसे 3D में रिलीस किया जाना है साथी इस फिल्म में भरपूर BFX का भी इस्तिमाल किया गया है आपको बताना चाहेंगे यह जंगल एडवेंजर फिल्म है जिसमें हमें जंगली जानरों को भी देखने को मिलेगा और इसकी छोटी सी जलक हमने फिल्म के ट्रेलर में देख ली है तो दोस्तो यह है टोटल ध झाल